जब मुश्किल परिस्थिति आपकी ज़िंदगी में आती है, तो क्या चीज़ सबसे ज़्यादा Motivate करती है?
हम्म।
कैसे आप खुद को निकाल पाते हो उस चीज़ से बाहर? कोई दर्द है, कोई दुःख है, पीड़ा है या कुछ बहुत बुरा-सा हो गया, तो अपने आप को कैसे समझाते हो आप? आप शार्क टैंक में गए थे, उसके बाद अ, जनता का अलग-अलग रिएक्शन था। कुछ ऑडियंस आपके फ़ेवर में थी, पर कुछ ने उस चीज़ को नहीं समझा। तो आप उस चीज़ पे क्या कहना चाहेंगे?
मैं एग्जांपल देना चाहूँगा, A2 Motivation एक टाइम पे यूट्यूब की दुनिया में नंबर 1 चैनल था। हमने नंबर 1 स्पोर्ट 2-3 बार रैंकिंग आई, नंबर 1 पे ही था। And it's not about that, जो भी पैसा कमाया, जो भी अच्छी चीज़ें जो भी थी, एक सर्टेन लेवल तक होती है, पर अ, वो समय एक जैसा नहीं होता, बदलता है।
सही बात है। हुँ।
जैसे A2 Motivation का भी समय बदला, एक बहुत डाउनफॉल भी देखा हमने, चैनल का सबके साथ होता है, बहुत ज़्यादा डाउनफॉल भी देखा हमने।
हुँ। सबके साथ ही ऐसा होता है। हुँ।
चीज़ें ऐसी लगती थी कि यार शायद अब तो कुछ भी नहीं रहेगा, सब कुछ हाथ से निकल जाएगा।
हुँ, हुँ।
तब मैं अपने आप को एक ही चीज़ समझाता था कि अरविंद, क्या इन चीज़ों ने तुझे बनाया या तूने इन चीज़ों को बनाया?
हुँ। सही बात है।
तो इम्पोर्टेंट क्या है? अब जब मैंने ही कोई you know विरासत बनाई है, तो मेरे लिए मैं ज़्यादा इम्पोर्टेंट हूँ।
आपने हाँ। हाँ।
अगर मैं उस टाइम पे अगर मैं स्ट्रेस ले लूँ, अरे यार A2 Motivation जा रहा है, अरे यार पैसा जा रहा है, अरे यार फेम जा रहा है।
आपने तो करा है सब कुछ, आपने तो बनाया है। कि डरने किससे ज़रूरत है फिर?
एग्जैक्टली। जिस वक्त ये शार्क टैंक रिलीज़ हुआ था, अ, मुझे आज भी याद है, मेरी मम्मी ने मुझे कॉल किया था।
हुँ। अच्छा।
तो देखो उनको समझने का तरीका क्या है, देखो घर वाले घर वाले ही होते हैं, वो कितना प्यार करते हैं चाहे आप किसी भी कंडीशन में हो।
हुँ।
मेरी मम्मी ने मुझे कॉल करके क्या कहा था पता है?
हुँ।
मेरा बेटा टीवी पे आ गया, है ना, मेरा मतलब मेरा काका टीवी ते आ गया, हो रहा तो वड्डी की गल हो सकती है।
बहुत बड़ी बात है, बहुत बढ़िया। बहुत बढ़िया।
तो इसलिए कहते हैं ना कि आपकी खुशियों में कोई खुश हो ना हो, आपके पेरेंट्स ज़रूर खुश होते हैं।
सही बात।
मेरे पापा ने क्या कहा, बहुत अच्छी कोशिश थी।
हुँ।
तो ऐसे होते हैं माँ बाप। और मैं आपसे कहूँगा कि ना आपके लिए ज़िंदगी में सबसे इंपॉर्टेंट उन्हीं का ही प्रोस्पेक्ट है, वो क्या सोचते हैं, बाकी दुनिया मैटर नहीं करती है।
सही।
जब मेरी मम्मी ने ऐसा बोला ना मेरा बेटा टीवी ते आ गया, it was like you know कोई फ़र्क नहीं पड़ता मुझे।
सही बात।
तो वो, वो दिन ही अलग था। अब लोगों के प्रोस्पेक्ट की बात करते हैं, तो जो लोग मतलब उसमें 90% लोग मेरे, मेरे बारे में नेगेटिव ही बोल रहे थे। देखो किसी की टांग खींचना, किसी के खिलाफ कमेंट बोलना बड़ा आसान है। मैं आपसे कहता हूँ, आप सिर्फ एक बात सोचते कि ये इंसान, मैंने वहां तक पहुंचने के लिए 2 राउंड क्लियर किए थे, ये इंसान एक कंपनी खोल के फर्स्ट राउंड क्लियर करके, सेकंड राउंड क्लियर करके, थर्ड राउंड में फाइनल ऑडिशन तक पहुंचा, शार्क टैंक के सामने खड़ा था।
कितनी बड़ी बात।
आप बस इतना सोचो कि आपको कितने जन्म लग जाएंगे उस गेट को देखने में।
सही बात है, सही।
मैं वहां तक पहुंचा।
कितनी मेहनत करी आपने यार वहाँ पहुँचने बिल्कुल ज़मीन से उठ के और इतने बड़े प्लेटफ़ॉर्म पे जाके खड़े होना।
एग्जैक्टली।
सही बात।
और मैं सिर्फ इतना बोलता हूँ, मैं फिर से कहता हूँ, किसी के लिए अच्छा नहीं कह सकते, किसी के लिए बुरा मत कहो।
सही बात।
दूसरा, आप इस चीज़ को तब समझोगे जब आप मेहनत करके उस गेट को देखोगे। तीसरा, फंडिंग मिलनी ना मिलनी कोई मायने नहीं रखता था, आपको सिर्फ ये देखना चाहिए कि इंसान मेहनत कितनी करके जा रहा है।
मेहनत ये हार-जीत लगी रहती है ज़िंदगी में इंसानों की।
हम्म, मेरे उसके लिए 2 प्रोस्पेक्ट है, उससे मुझे क्लियर कट समझ में आ गया कि फैमिली फैमिली होती है।
सही बात।
और दूसरे जो कहते हैं उसके उस उन शब्द के कितने मायने हैं, वो किस सोच, सोच के साथ आगे बढ़ते हैं। मैं आपको एक बहुत क्लियर बात बताता हूँ मेरी सोशल मीडिया लाइफ की।
मैं जब से Social Media पर हूँ, मैंने आज तक किसी भी किसी भी यूट्यूब वीडियो पर जाकर किसी के लिए नेगेटिव कमेंट कभी नहीं लिखा।
नहीं भाई, क्लीन है रिकॉर्ड आपका सच में, हाँ।
कभी नहीं लिखा। आप कभी भी A2 motivation Arvind Arora की तरफ से एक नेगेटिव कमेंट बता दो, किसी भी यूट्यूब के वीडियो पर, मैंने नहीं लिखा।
बड़े पोलाइट हो यार आप, बढ़िया, सही में।
मैंने हमेशा अगर किसी के लिए लिखा तो पॉजिटिव कमेंट लिखा, वरना नहीं लिखा। क्योंकि मैं जानता हूँ एक कंटेंट क्रिएटर का दर्द क्या होता है। वो दिन रात मेहनत करता है, जो आपको वीडियो में दिखता है ना साहब, भाई साहब उसके लिए वो रातों रात रातों जागा है वो।
सही बात।
उसके बाद उसने कंटेंट बना के आपको आपके सामने रखा है। पसंद आया तो अच्छी बात है, प्रेज़ करो, नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कुछ गलत मत लिखो।
सही बात है।
सुझाव दे सकते हो वो अलग बात है, गलत लिखना कहाँ तक जायज़ है।
और गलत लिखना ही है, नहीं मानोगे तो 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 किसी और को जाके फ़ॉलो करो, मुझे तो फ़ॉलो करने की ज़रूरत नहीं है जो उल्टी-सीधी माँ-बहन की गाली देता है ऐसे लोग।
हुँ।
मैं तो क्लियर कहता हूँ, मुन्ना मुझे ऐसे लोगों की ज़रूरत ऑफलाइन ना ऑनलाइन, जाओ।
हुँ।
जय श्री राम, बाय बाय।